तो वीडियो शुरू करने से पहले कहूंगा, जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दो चैनल को आने वाले टाइम में डेली रेसलिंग की अपडेट्स के लिए। तो फाइनली फाइनली एंड फाइनली अब मैं तीन बार फाइनली इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि चैनल पर आज आ चुकी है कमेंट सेक्शन वाली वीडियो। एंड गाइस, जिन लोगों को नहीं पता कमेंट सेक्शन वाली वीडियो क्या है तो आपको बता दूं, काफ़ी दिन हो रहे हैं, I mean महीने दो महीने हो चले हैं, मैं चैनल पर कुछ कॉमेंट्स ऐसे आते हैं जिन पर you know story line type बनती होती है कि भाई अगर ये वाली थिंग होगी फिर आगे ये वाली थिंग होगी तो आखिरी में जब इनका मैच होगा तो किस तरीके से होगा। यानी कि कुल मिला के जो आप सभी के मन में क्वेश्चन होते हैं कि भाई अगर ये वाली चीज़ ऐसे हो गई, अगर रोमन रेंस यहाँ पे रिटर्न करके, अगर जॉन सीना यहाँ रिटर्न करके, अगर the fiend यहाँ पर अटैक कर दे सुपरस्टार के ऊपर, तो आने वाले टाइम में इन लोगों की स्टोरी लाइन किस तरीके से होगी। यानी कि कुल मिला के मैं कह सकता हूँ स्टोरी लाइन प्रेडिक्शन टाइप आपको ज़्यादातर वीडियो मिलेगी कॉमेंट सेक्शन के अंदर। एंड मैं आपसे ये वाली बात को कह सकता हूँ, अनाउंस करता हूँ चैनल के ऊपर, अबे ज़्यादा हो गया, अनाउंस क्यों कर रहा हूँ मैं, इतने सब्सक्राइबर्स भी नहीं है। आज मैं चैनल पर ये बात घोषणा कर रहा हूँ, घोषणा सही लग रहा है, घोषणा कर रहा हूँ कि हर सैटरडे या फिर संडे दोनों में से कोई एक दिन सुबह चैनल पर एक पोल आया करेगा, क्योंकि मैं हर हफ्ते कमेंट्स तो पढ़ता ही रहता हूँ, तो मैं उन कमेंट्स में से कुछ क्वेश्चंस पिक करूंगा और उन्हीं क्वेश्चंस को मैं कम्युनिटी टैब पर एक पोल बना के पोस्ट करूंगा कि भाई आज संडे या फिर सैटरडे, तो आपको कमेंट सेक्शन के रिलेटेड कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए जिसपे सबसे ज़्यादा वोट आएंगे, शाम तक उस पर वीडियो डल जाएगी चैनल के ऊपर। एंड गाइस, जो आज का वीडियो का पहला टॉपिक होने वाला है काफ़ी ज़्यादा कमाल का इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एंड ये टॉपिक है कि अगर the fiend बन जाते हैं यूनिवर्सल चैंपियन या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियन और वो Wrestlemania thirty seven में Brock Lesnar का फेस करते हैं, जब Brock Lesnar हमें जीते हुए नजर आते हैं रॉयल रंबल का शो, फिर वो आने वाले टाइम में जब फेस करेंगे the fiend का यूनिवर्सल चैंपियन या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप के लिए, तो उसके बाद क्या Wrestlemania thirty seven में कौन फेस सुपरस्टार होगा, कौन हील सुपरस्टार होगा, इस कॉमेंट को लेकर I mean भाई क्या क्या बन सकता है, मैंने ये सारी पॉसिबिलिटीज फाइनली निकाल ली है। क्या कुछ स्टोरी लाइन होगी, सुनने में तो धमाकेदार लग रहा है, लेकिन क्या कुछ पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं इस वाले मैच की, किस तरीके से स्टोरी लाइन डेवलप होगी अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई सही में करना चाहती है, तो सारी चीज़ों के बारे में इस वाले वीडियो के अंदर करूंगा डिस्कस। तो वीडियो का जो पहला टॉपिक है वो कमाल का जरूर से होगा। So without wasting any time let's begin this video. लेकिन गाइस मैं वीडियो को शुरू करूंगा सबसे पहले दो अपडेट्स के साथ। पहली अपडेट है वो जुड़ी है W W E and A E W company के बारे में, एंड दूसरी जो अपडेट है वो जुड़ी है एक टाइटल मैच के रिजल्ट्स के स्पॉइल होने के बारे में, जो ये टाइटल मैच में अपकमिंग रॉ के एपिसोड में दिखाई देने वाला है। तो वीडियो को जैसे मैंने कहा शुरू करूंगा सबसे पहले अपडेट्स के साथ। तो यहाँ पर जो पहली अपडेट है वो जुड़ी है W W company and A E W company के बारे में। डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी हार गई एक काफी बड़ा massive contract A E W company के हारन। तो अगर आप सभी को पता होगा ये वाली बात कि जो स्काई स्पोर्ट्स है अभी फिलहाल वो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के साथ काम कर रहा था और वो ज़्यादातर मैचेस कुछ कंट्रीज के अंदर एयर ऑन करता है। जैसे मान लो स्मैकडाउन का जो शो है वो स्काई स्पोर्ट्स के पास है, I mean एक जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, और वो अभी फिलहाल इटली के अंदर काम कर रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी की तरफ से कि भाई इटली के अंदर जो स्काई स्पोर्ट्स है, जैसे इंडिया के अंदर सोनी टेन थ्री है, सोनी टेन वन है, मतलब कुल मिला के जो पूरी प्रोडक्शन है सोनी कंपनी के, जो कि सोनी स्पोर्ट्स की कंपनी है। तो यहाँ पर जो एक्चुअली में इटली के अंदर कंपनी थी, जो कि मैंने आपको बताया स्काई स्पोर्ट्स इटली वाली, उन्होंने इस साल अब डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट लेने से कर दिया है मना। अब रीज़न ये रहा क्योंकि जो स्काई स्पोर्ट्स है वो ये बात कह रहा था कि भाई हम जब भी इटली के अंदर तुम्हारा शो या फिर स्मैकडाउन रॉ जो भी दिखाती जिसके साथ उनका एक्चुअली में कॉन्ट्रैक्ट था, तो कॉन्ट्रैक्ट वाली डिटेल तो सामने नहीं आई है। लेकिन यहाँ पर स्काई स्पोर्ट्स कुछ इस तरीके से कह रही है कि भाई हम तुम्हारा शो एयर ऑन करते हैं और हमारी जो व्यूअरशिप है वो डिक्लाइन जाते हैं, तो तुम्हारे साथ डील करके क्या फ़ायदा, इससे बढ़िया ऑल एलीट रेसलिंग प्रमोशन के साथ हम लोग डील करें, जो नवा शो है एंड उसकी जो व्यूअरशिप है वो भी हाई जाती है। और कुल मिला के यहाँ पर जो डब्ल्यू डब्ल्यू ई इस वाली थिंग को सुनने के बाद काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होगी एंड जब खुद जो स्काई स्पोर्ट्स है उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के साथ डील करने से नेगोशिएट कर दिया, तो उसके बाद जो स्काई स्पोर्ट्स है वो सीधा जाती है ऑल एलीट रेसलिंग प्रमोशन के साथ। और आपको बता दूं स्काई स्पोर्ट्स इटली ने अब ए ई डब्ल्यू कंपनी के साथ साइन कर लिया है, यानी कि अब इटली के अंदर भी ए ई डब्ल्यू जो है, जो पूरा शो आता है डायनामाइट वगैरह या फिर कोई पेपर व्यू उनका, वो आप सभी को इटली के अंदर भी ब्रॉडकास्ट होता हुआ नजर आने वाला, जो कि इटली के लोगों के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। अब देखो मैं इटली बोल नहीं लेता हूँ मेरे हिसाब से, वरना वो वाले व्यूअर्स को भी मैं ले आता किसी तरह। लेकिन खैर जैसे मैंने आपको बताया कि जब जो स्काई स्पोर्ट्स है वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी को लीव करके ऑल एलीट रेसलिंग प्रमोशन के पास जा चुकी है, तो अब देखने में मजा ये आने वाला है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई इसको किस तरीके से रिस्पॉन्स देती है, किस तरीके से वो अपने व्यूअरशिप को बढ़ाने के लिए जमीन आसमान नहीं कर देती है और किस तरीके से W W E company Sky Sports के अलावा किसी और प्रमोशन को हायर करेगी जो कि वहां पर हमें टीवी पर टेलीकास्ट करता हुआ नजर आए। डब्ल्यू डब्ल्यू ई रॉ स्मैकडाउन जो भी शोज वहां पर एक्चुअली में स्काई स्पोर्ट्स टेलीकास्ट करता था। बाकी मेरे हिसाब से आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी मैं क्या समझाना चाहता हूँ। देखो एक शॉर्ट फॉर्म फिर से बता दूं, जो Sony ten three Sony ten one यानी कि जो सोनी स्पोर्ट्स पिक्चर है जैसा आपको इंडिया में दिखाई देता है सेम वैसे इटली के अंदर था जो कि था स्काई स्पोर्ट्स इटली, और उसने डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने से मना कर दिया है। अब रीजन जैसे मैंने आपको बताया ये है वो है लो व्यूअरशिप का, वो ए ई डब्ल्यू कंपनी के पास गया, उसने ए ई डब्ल्यू से साइन कर लिया। अब कुल मिला के बात यह आती है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू ई है अब वो किस तरीके से अपनी चीज़ें आने वाले टाइम में दिखाएगी इटली के अंदर, ये देखने में मजा आने वाला है। लेकिन इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं काफी बड़े चैंपियनशिप मैच के बारे में जो कि हमें एक्चुअली में रॉ के एपिसोड में दिखाई देने वाला है एंड उसका जो मैं कह सकता हूँ रिजल्ट है वो ऑलरेडी किस तरीके से हो चुका है स्पॉइल। तो आप सभी ये तो जानते हो कि जो आज का स्मैकडाउन का शो हुआ वहां पर हमें साशा बैंक्स एंड बेली आते हुए नजर आई एंड जो साशा बैंक्स एंड बेली है उनके पास रॉ वुमेन चैंपियनशिप भी थी एंड इसके अलावा स्मैकडाउन वुमेन चैंपियनशिप भी थी एंड वुमेन्स की टैग टीम चैंपियनशिप भी थी। अगर आप सभी को नहीं पता बता दो जो आने वाला रॉ का एपिसोड होने वाला है वहां पर स्टेफनी मैकमैहन ने कुछ इस तरीके से अनाउंस किया था कि जो साशा बैंक्स है वो चैंपियन नहीं है, वो अलग बात है कि वो अपने आप को चैंपियन समझ रही है एंड जो इसके अलावा आस्का है वो भी चैंपियन नहीं है, लेकिन लेकिन इन दोनों का मैच होगा आप कह सकते हो एक तरह की वैकेंट चैंपियनशिप के लिए, क्योंकि जो विनर होने वाला है वो असली में रॉ वुमेन्स चैंपियन या फिर को ऑफिशियली हमें रॉ वुमेन्स चैंपियन बनता हुआ नजर आने वाला है। लेकिन आप सभी जानते हो कि जो आज का स्मैकडाउन का शो था वहां पर भी Sasha Banks Raw women's title के साथ आते हुए नजर आती हैं। तो गाइज आपको बता दूं यहाँ पर जो साशा बैंक्स है इस बार जो रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप लेकर आई थी स्मैकडाउन के शो के अंदर, वहां पर जो प्लेट्स थी वो साशा बैंक्स के नाम की ही लगी थी। अगर आप देख पा रहे हो कि इस वाली फोटो के अंदर थोड़ा जूम करके, तो यहाँ पर जो बॉस वाली प्लेट्स है आप सभी को क्लियरली विजिबल होंगी रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप के ऊपर।
और ऐसा नहीं है कि भाई रॉ के एपिसोड में भी साशा बैंक्स वाली साइड वाली प्लेट्स के साथ आई थी, लेकिन जो साशा बैंक्स रॉ के एपिसोड में आई थी, I mean जब वहाँ पे अनाउंस हुआ था इन दोनों का मैच, तो वहाँ पर जो साशा बैंक्स के पास चैंपियनशिप थी वहाँ पर आस्का की साइड प्लेट्स लगी हुई थी। और आप ये बात जानते हो कि भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ऐसे कुछ मेंशन भी नहीं किया कि देखो भाई साशा बैंक्स ने अपना रॉब झाड़ रही है, उसने जो साइड की प्लेट्स थी वो भी खुद ही बदलवा दी, ऐसा है वैसा। तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ये सारी चीज़ें नहीं दिखाई, इससे ये बात पता लगती है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ऑफिशियली साशा बैंक्स को एक तरह का चैंपियन बना दी है। बाकी थोड़ी बहुत कंफ्यूजन जरूर से कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ये सब स्टोरी लाइन का हिस्सा रखा है या फिर सही में जो साशा बैंक्स है वो चैंपियन बन चुकी हैं। बस एक कहने का मैच बाकी है रॉ के एपिसोड में, जहां पर साशा बैंक्स एक बार कह सकता हूँ ऑफिशियली चैंपियन बन जाएंगी। बाकी आपके क्या थॉट्स है इस वाली चीज़ के बारे में, जब डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने साइड प्लेट्स तक बदल दी रॉ वुमेन चैंपियनशिप के और वो कर दिए साशा बैंक्स के नाम, तो क्या स्टिल कोई आस्का का चांस बनता है कि वो जीते रॉ वुमेन्स टाइटल का मैच रॉ के एपिसोड में या फिर नहीं? क्या आपके थॉट्स नीचे मुझे ऑफकोर्स कमेंट के अंदर जरूर बताना। लेकिन गाइस हम लोग बात कर लेते हैं आज के वीडियो के मेन मुद्दे या फिर कौन टॉपिक के बारे में, जो कि है कमेंट सेक्शन वाली वीडियो, जहां पर जो पहला टॉपिक होने वाला है इस वाली थिंग का वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये है the Fiend versus Brock Lesnar W W E championship या फिर universal championship match WrestleMania thirty seven in Hollywood. चाहे वो हॉलीवुड में ना हो या फिर हो या फिर ना हो, लेकिन भाई बोलने में ज़्यादा मजा आता है इसलिए मैं बोल देता हूँ इन हॉलीवुड। तो आपको बता दूं ऐसा कई कॉमेंट आया था मेरे को चैनल पर, अभी नहीं भाई पता नहीं कितने दिनों से आ रहा है वो कॉमेंट। और ये कॉमेंट क्या था, गाहन मकवाना ने, उनका जो कॉमेंट आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हो, सॉरी अगर मैं आपका नाम गलत ले रहा हूँ। तो यहाँ पर सीधा सीधा उन्होंने कहा कि भाई मेरे वाले क्वेश्चन के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाओ। मैंने एक बार इग्नोर कर दिया, मैंने दूसरी बार इग्नोर कर दिया, मैंने तीसरी बार इग्नोर कर दिया, लेकिन जब कोई बंदा आपके चैनल पर दस कॉमेंट कर दे वो उसको इग्नोर करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाता है। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों भाई घर पे ऐसे ही बैठा ही हुआ हूँ मैं, तो क्यों ना आज चैनल पर कॉमेंट सेक्शन वाले वीडियो कह सकता हूँ मैं फाइनली ला दी जाए। और जैसे मैंने कहा वीडियो का पहला टॉपिक है the Fiend versus Brock Lesnar WrestleMania thirty seven match for the universal championship. तो अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई को एक्चुअली में इस वाली स्टोरी लाइन का बिल्डअप करना भी होगा तो वो इस तरीके से करेगी, पहले वो जीताएगी the fiend को या फिर को उन्हें बनाएगी यूनिवर्सल चैंपियन, तो वो आप सभी जानते हो किस तरीके से बनेंगे। अभी फिलहाल स्टोरी लाइन के हिसाब से समर स्लैम पे पर व्यू के अंदर Braun Strowman versus the Fiend universal championship के बीच मैच होने वाला है। और जिस तरीके से extreme rules pay per view के आखिरी में हमें दिखाया the fiend हमें ओवरकम करते हुए नजर आए ब्रॉन स्ट्रोमन को, एक साफ साफ इंडिकेशन है इस तरफ या फिर कोई एक सिग्नल है इस तरफ कि सीधा सीधा the fiend जरूर से बनेंगे यूनिवर्सल चैंपियन डब्ल्यू डब्ल्यू के समर स्लैम वाले पेपर व्यू के अंदर। तो देखो यहाँ पर the fiend की तो चीजें क्लियर हो गई, वो डिफेंड करते जाएंगे रॉयल रंबल के शो तक, फिर रेसलमेनिया में भी वो अपने टाइटल को डिफेंड करेंगे। लेकिन अब बात कर लें the beast incarnate Brock Lesnar के बारे में कि डब्ल्यू डब्ल्यू को उन्हें रॉयल रंबल जिताना है तो किस तरीके से उनकी रिटर्न को हमें प्लान करते हुए आने वाली नजर। तो देखो जो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी है जब ऑडियंस रिटर्न कर लेगी रॉयल रंबल के शो के आसपास तो Brock Lesnar की रिटर्न जरूर से होगी। एंड जो Brock Lesnar है वो हमें रॉयल रंबल दो हज़ार इक्कीस के आसपास रिटर्न करते हुए नजर आने वाले हैं एंड वो हमें रिटर्न करते हुए नजर आने वाले हैं कोई ना कोई स्मैकडाउन के शो के अंदर। वहां पर Paul Heyman and Brock Lesnar आएंगे, वो बात करेंगे किस तरीके से पिछले साल रॉयल रंबल के शो में भी मेरे क्लाइंट ने Brock Lesnar ने काफी बुरी डोमिनेंस दिखाई थी और इस साल भी यही होने वाला है। लेकिन इस साल जो चीज़ है वो थोड़ी सी चेंज होगी, एंड वो थोड़ी सी चेंज का मतलब ये है कि Brock Lesnar आप सभी को रॉयल रंबल के शो को भी जीतते हुए आने वाले नजर। अब यहाँ पर अगर डब्ल्यू डब्ल्यू को Wrestlemania thirty seven के अंदर Brock Lesnar versus the Fiend के बीच मैच दिखाना है तो डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पर क्या करेगी, the fiend की एक हल्की सी अपीयरेंस लाएगी और वो कन्फ्रंट करेंगे Brock Lesnar को। और Brock Lesnar हो सकता है उस टाइम रिंग के अंदर ना हो, अकेले पॉल हेमन हो और जो the fiend है वो पॉल हेमन पर अटैक करके हमें भागते हुए नजर आए। ठीक उस तरीके से जिस तरीके से उन्होंने मिक फोली पे पहले अटैक किया था वैसे ही वो आएंगे और अटैक करके भाग जाएंगे। और हाँ, ये भी हो सकता है जब पॉल हेमन आए इस बात को अनाउंस करने के लिए कि Brock Lesnar इस साल के रॉयल रंबल शो के अंदर एंटर हो रहे हैं, हो सकता है Brock Lesnar उस टाइम शो के ऊपर हो ही ना, हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू सिर्फ पॉल हेमन की रिटर्न अनाउंस करे ताकि वो किस तरीके से कह सकता हूँ दोनों के सुपरस्टार्स के बीच एक फ्यूड डेवलप कर सके। फिर आएगा रॉयल रंबल का शो जहां पर जो the beast incarnate Brock Lesnar वो हम सभी को रॉयल रंबल विक्ट्री कह सकता हूँ हासिल करते हुए आने वाले नजर। फिर उन्हें एक अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है कि भाई वो किसका फेस करना चाहते हैं रेसलमेनिया के शो के अंदर, वो फेस करेंगे डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन का या फिर वो फेस करेंगे यूनिवर्सल चैंपियन the fiend का। तो देखो यहाँ पर जो पॉल हेमन वो गुस्से में आ जाएंगे, वो कहेंगे भाई the fiend की हिम्मत कैसी है, उसने मेरे पे अटैक किया था रॉयल रंबल शो से पहले, तो भाई जा Brock Lesnar भिड़ जा जाके the fiend से रेसलमेनिया के शो के अंदर। फिर यहाँ पे W W officially match confirm कर सकती है the Fiend versus Brock Lesnar for the universal championship match. यानी कि अगर ये मैच कंफर्म होगा तो ये जो मैच है वो पॉल हेमन के थ्रू ही डेवलप होने वाला है। ऐसा नहीं है the fiend direct आएंगे और Brock Lesnar को उठा उठा के पटक देंगे और भाई the fiend की डोमिनेंस साबित हो जाएगी। लेकिन खैर मैच मैं सीधा अब मैच के बारे में बात कर लेता हूँ, यानी कि मैं पहुंच जाता हूँ Wrestlemania thirty seven के अंदर जहां पर इन दोनों का क्लासिक मैच हमें शुरू होता हुआ नजर आने वाला है। बंदे का यहाँ पर ये भी कमेंट था, I mean comment के अंदर उस बंदे ने ये भी मेंशन किया था कि the fiend face superstar होंगे या फिर Brock Lesnar फेस सुपरस्टार होंगे। तो देखो इस वाले फील्ड के अंदर कोई भी फेस सुपरस्टार नहीं होने वाला, ये थिंग आपको मैं क्लियर कर दूं, क्योंकि काफी बार होता है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी है तो हील सुपरस्टार के बीच फ्यूड दिखा दे। वो काफी पुराना समय था जब डब्ल्यू डब्ल्यू जानबूझ के फेस वर्सेस हील दिखा दी थी ताकि किसी सुपरस्टार को मैं कह सकता हूँ बूस्ट मिल सके या फिर किसी जो फेस सुपरस्टार है उसको पॉपुलैरिटी मिल सके। लेकिन आज की जो डब्ल्यू डब्ल्यू उसके अंदर ये हाल है कि भाई रेटिंग्स आनी चाहिए, तुम हील सुपरस्टार को हील सुपरस्टार से ही लड़वा दो। तो यहाँ पर इस वाले फील्ड के अंदर जैसे मैंने आपको कहा कि the fiend और Brock Lesnar दोनों में से कोई भी एक फेस सुपरस्टार नहीं होने वाला है, दोनों ही यहाँ पर हील सुपरस्टार होने वाले हैं। लेकिन मैं आपको अगर रियलिटी की बात करूं तो कितने ज्यादा चांस है इस वाले मैच के होने के, तो ये वाले मैच की चांसेस जरूर से हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू काफी अच्छी स्टोरी लाइन दिखा सकती है, रेसलमेनिया के अंदर बड़े मैच दिखाने हैं तो क्यों ना ये वाला बड़ा मैच भी हमें दिखा दे। लेकिन ये वाली सारी चीजें तभी पॉसिबल है अगर रोमन रेंस हमें अगले साल यानी कि आ, मैं कह सकता हूँ Wrestlemania thirty seven तक डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर रिटर्न करते हुए ना आए नजर। अब फैंस कहेंगे भाई तो कैसी बातें कर रहा है, मैं यहाँ पर जस्ट आपको एक बता रहा हूँ यार, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्योंकि देखो अभी फिलहाल जिस तरीके से इस बंदे ने पूरी स्टोरी लाइन डिस्क्राइब की है, स्टोरी लाइन काफी ज्यादा अच्छी है नो डाउट, लेकिन एक्चुअली में जो डब्ल्यू डब्ल्यू के अभी फिलहाल प्लान है बस इनमें आपको रोमन रेंस को डालना है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन रेंस की जो रिटर्न है वो भी हो सकता है रॉयल रंबल शो के आसपास करवाए, हो सकता है कोई ना कोई पेपर व्यू के अंदर करवा दे, हो सकता है समर स्लैम में करवा दे, वो अनसर्टेन है। लेकिन चांस ये है कि जो रोमन रेंस है वो जीतेंगे रॉयल रंबल का शो, फिर वो जाके फेस करेंगे the fiend का और वहां पर वो डी थ्रोन करेंगे the fiend को एज यूनिवर्सल चैंपियन और वो फाइनली कैप्चर करते हुए नजर आने वाले यूनिवर्सल चैंपियनशिप को रेसलमेनिया के बड़े शो के अंदर, जहां पर ऑडियंस जरूर से मेरे हिसाब से हमें आती हुई नजर आने वाली है। लेकिन अगर मान लो रोमन रेंस रिटर्न नहीं करते तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के पास जो अगला बड़ा सुपरस्टार बचता है वो बचते हैं जॉन सीना, और हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई जॉन सीना को अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप फील्ड में डालना चाहिए तो यूनिवर्सल चैंपियनशिप तो ऐसे की ऐसे पड़ी रह जाएगी, क्यों ना Brock Lesnar जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई के तीसरे टॉप के सुपरस्टार हैं उन्हें लाया जाए, वो the fiend का फेस करें और the fiend को जरूर से हमें डी थ्रोन करते हुए नजर आए रेसलमेनिया के शो के अंदर और एक बार फिर से the fiend हमें कह सकता हूं अपना मोमेंटम लॉस करते हुए आएंगे नजर और Brock Lesnar के पास आ जाएगी यहां पर यूनिवर्सल चैंपियनशिप। जैसा मैंने आपको बताया कि जो चांसेस है वो काफी ज्यादा है, बस आप सभी को वेट करना है कि रोमन रेंस किस हिसाब से रिटर्न करते हैं। रोमन रेंस रॉ के अंदर आते हैं, वो आते हैं स्मैकडाउन के अंदर। चांस तो देखो यही है कि स्मैकडाउन के अंदर रिटर्न करेंगे, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ई है अनप्रेडिक्टेबल का आप कुछ कह नहीं सकते हो। हो सकता है रॉ की रेटिंग डिक्लाइन जा रही है, डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन रेंस को ड्राफ्ट कर दे या फिर ऐसी कुछ कहानी बता दे कि नहीं भाई अब रोमन रेंस स्मैकडाउन के अंदर नहीं रिटर्न करने वाला है, बल्कि वो रॉ के अंदर रिटर्न करेगा ताकि वो हमारी व्यूवरशिप या फिर रेटिंग्स बढ़ा सके। तो कुल मिला के मैं ये कहना चाहता हूँ सारी चीज़ें भी फिलहाल इस वाली जो फ्यूड की हैं वो डिपेंड होती हैं तो बिग डॉग रोमन रेंस के ऊपर कि वो किस हिसाब से रिटर्न करेंगी, क्या डब्ल्यू डब्ल्यू ने डायरेक्ट रॉयल रंबल जिताएगी या फिर नहीं, ये सारी चीज़ें उस पर डिपेंड करती हैं। बाकी जैसे मैंने कहा स्टोरी लाइन काफ़ी ज़्यादा कमाल की होगी, कभी भी आने वाले टाइम में अगर इन दोनों सुपरस्टार्स के बीच मैच होगा वो ब्लॉकबस्टर जरूर से मैच होने वाला है। लेकिन मेरी प्रेडिक्शन यहाँ पर ये होंगी कि Brock Lesnar हरा देंगे the fiend को। बाकी आपकी क्या प्रेडिक्शन है, कैसी लगी आपको चैनल पर यह पहली कमेंट सेक्शन की वीडियो, नीचे मुझे जरूर से ऑफकोर्स कमेंट के अंदर जरूर बताना। इसके अलावा मैं इस वीडियो के बाद कम्युनिटी टैब पर भी एक पोल डालने वाला हूँ कि आपको आने वाले टाइम में चैनल पर और भी वीडियो चाहिए या फिर नहीं, तो जरूर से आप जाकर वहाँ पे पोल का आंसर दे सकते हो ताकि मुझे हेल्प मिल सके, फीडबैक मिल सके कि कैसे मैंने चैनल पर ये पहली वीडियो बनाई है। बाकी गाइस ये वाली वीडियो बस यहीं तक थी। I know video हो सकता है लंबी हो गई हो, लेकिन गाइस ये वाली जैसे मैंने कहा वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है तो ऑफकोर्स नीचे वीडियो को लाइक के बिना कहीं मत जाना। चैनल पर नए तो कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि आगे भी आपको चैनल पर आने वाले टाइम में कॉमेंट सेक्शन की एंड न्यूज़ रूमर्स अपडेट्स की वीडियो जानने को मिलती रहे। एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर काफ़ी काफ़ी जल्दी। Till then bye bye, take care.